गाइस जितने भी स्टूडेंट ने UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है तो उनके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि सर मेरा स्टेटस ऐसा ब्ला ब्ला शो कर रहा है तो मेरा पैसा कब तक आएगा। तो गाइस आज के वीडियो में हम सब कंप्लीटली जानने वाले हैं कि ऐसे कौन से स्टेटस होंगे, किनका पैसा 12 मार्च तक आने वाला है और किनका पैसा 22 मार्च तक आने वाला है और गाइस किनका पैसा कभी भी नहीं आने वाला है। आज के वीडियो में हम आपको कंप्लीटली बताने वाले हैं ताकि गाइस आपको सच्चाई पता चल पाए कि आपको scholarship मिलेगा या फिर आपको scholarship नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ गाइस मैं आपको स्टेटस चेक करना बताने भी वाला हूं, तो गाइस प्लीज़ आप वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना, आपको सब कुछ इस वीडियो में आइडिया लग जाएगा। ओके, अब गाइस मान लीजिए कि आपके स्टेटस में enrolment roll number mark not match with university uploaded data ऐसा प्रॉब्लम शो कर रहा है ना, तो इस केस में गाइस क्या है कि आपको scholarship मिलने के चांसेस बहुत कम है। अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें तो गाइस फिफ्टी परसेंट चांस है कि आपको scholarship मिल पाएगा, अदरवाइज गाइस आपको scholarship मिलने के चांसेस बहुत कम है। गाइस आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीडब्ल्यू की एक ऑफिशियल नोटिस जारी की गई है जहां पे आपको बताया जा रहा है कि अगर आपका स्टेटस 10 मार्च से पहले वेरीफाई हो जाएगा तो ही आपका आवेदन स्वीकार होगा, अदरवाइज आपका आवेदन स्वीकार नहीं होगा। तो ऐसे में गाइस आपका 10 मार्च से पहले वेरीफाई हो जाएगा तो आपकी पॉसिबिलिटी 100 परसेंटेज हो जाएगी। अगर आपका वेरीफाई नहीं होता है तो गाइस आपकी पॉसिबिलिटी एकदम कम हो जाएगी, आपका पैसा नहीं आ पाएगा। लेकिन अगर हाल ही के करंट स्टेटस की बात करें तो गाइस आपका पैसा आ नहीं पाएगा, ऐसी आपकी रियलिटी है। अगर आपको लग रहा है कि पैसा आएगा तो आप गाइस गलत हैं। ओके, अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके स्टेटस में इस प्रकार से प्रॉब्लम शो कर रहा होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है ना application form finally submitted but not receive by institution. Guys क्या होता है कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर लिया है, अपना रजिस्ट्रेशन किसी साइबर पे जाके कर लिया था, लेकिन इस केस में क्या हुआ कि आपने जब अपने अपने कॉलेज में या फिर अपने स्कूल में फॉर्म को आपने सबमिट किया तो आपके स्कूल वाले डीडब्ल्यू ऑफिस में आपका फॉर्म सबमिट नहीं किए, जिसकी वजह से गाइस क्या है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट तो हुआ है लेकिन इंस्टीट्यूशन द्वारा डीडब्ल्यू ऑफिस में सबमिट नहीं किया जा सका है। तो इसकी वजह से गाइस आपका पैसा नहीं आ पाएगा क्योंकि आपका प्रोसेस कंप्लीट हो ही नहीं पाया है, तो पैसा भी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। तो गाइस आप भी नॉट एक्सेप्ट कर, करके रखना कि आपका पैसा आएगा। ओके, अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे ना बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनके स्टेटस में pending at district scholarship committee show कर रहा होगा। अब गाइस आपके जानकारी के लिए बता दें कि जो आपका पेंडिंग का स्टेटस होता, होता है और इनरोलमेंट का स्टेटस होता है, इनका सेम प्रॉब्लम होता है, बट इनके में पेंडिंग इसलिए शो कर रहा है क्योंकि इनका जो डाटा है इसे पेंडिंग में रखा गया है, फ्यूचर में इनका वेरीफाई किया जा सकता है, लेकिन जिनका इनरोलमेंट का है उनको साफ साफ ऐसा बताया जा रहा है। तो ऐसे में गाइस क्या करना होगा आपको, आपको अपने स्टेटस को 10 मार्च से पहले वेरीफाई कराना होगा। अगर आपका वेरीफाई हो जाता है तो आपका भी पैसा आएगा, अदरवाइज गाइस आपकी भी पॉसिबिलिटी एकदम कम है, क्योंकि 22 मार्च से सभी के खाते में पैसा आने वाला है। अब गाइस बात करते हैं आखिर में 12 मार्च तक इनका पैसा आएगा और 22 मार्च तक किनका पैसा आएगा, ताकि आपको भी पता चल पाए। ओके, अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे, मान लीजिए आपके स्टेटस में ऐसा शो कर रहा है reject by district scholarship committee, तो आपका पैसा कभी भी नहीं आ पाएगा। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ गाइस, अगर आपने गलती कर दिया है और आपका रिजेक्ट शो कर रहा है तो इस केस में आपका पैसा कभी भी नहीं आ पाएगा। आपकी पॉसिबिलिटी एकदम जीरो परसेंटेज है। तो आप थोड़ी सी भी उम्मीद लगा के मत बैठना कि आपका पैसा आएगा, आपके चांसेस बहुत ज़्यादा लो हैं, आपके पैसे नहीं आ पाएंगे। अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे हमारे पास एक नया स्टेटस है जहाँ पे है duplicate income certificate number, enrolment roll number. तो गाइस अगर आपके पास ऐसा तमाम प्रकार के प्रॉब्लम शो कर रहा है ना, तो आपके भी चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, आपकी भी scholarship नहीं आ पाएगी। तो आपके बारे में बात करके कोई भी मतलब नहीं है, आपके भी चांसेस गाइस बहुत ज़्यादा कम है। अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे अगर आपके स्टेटस में इस प्रकार से शो कर रहा है, यहाँ पे देखिए अगर आपके स्टेटस में verify recommended by district scholarship committee show कर रहा है तो आपका जो scholarship है 22 मार्च तक आपके खाते में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, 22 मार्च तक आपके खाते में UP scholarship का पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपके लिए गाइस बहुत बड़ी खुशखबरी है, आपको हाइफर नहीं होना है, परेशान नहीं होना है, आपका पैसा हंड्रेड परसेंटेज बाईस मार्च तक आपके खाते में क्रेडिट कर दिया जाएगा। ओके गाइस, अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे, मान लीजिए आपके स्टेटस में scholarship range 2250 disbursed in your Aadhaar based bank account और इंटर बैंक अकाउंट, मतलब गाइस कि आपके खाते में पैसा भेज दिया गया है जो आपने बैंक ऐड किया था या फिर जो आपका आधार कार्ड ऐड था, इसके माध्यम से पैसा भेज दिया गया है। तो इस केस में गाइस आपका जो पैसा है 12 मार्च तक आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो गाइस यहाँ पे अगर आपका ऐसा स्टेटस शो कर रहा है तो आपका 12 मार्च तक आएगा, अगर आपका वेरीफाई है तो 22 मार्च तक आपके खाते में पैसा आ जाएगा। तो आपको बस वेट करना है गाइस। अगर आपका स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ है तो गाइस आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ है या फिर नहीं हुआ है। इसको चेक करने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना होगा C M help dot in. Guys मैं आपको जो प्रोसेस बता रहा हूँ इसके माध्यम से आप सब इजीली अपने स्टेटस की जांच कर सकते हैं। तो फटाफट से आप विजिट करो C M help dot in, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आप एक नए पेज पे आ जाएंगे। नए पेज पे आने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे गाइस है UP scholarship status 2023-24, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा।
जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे आने के बाद जो भी आपका क्लास है, जो भी आपका कोर्स है, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना गाइस। आप सब फ्रेश वाले फ्रेश, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे क्लिक करके यहाँ से इजीली अपने स्टेटस की जांच कर सकते हैं। तो फटाफट से आप विजिट करो, यहाँ से अपने स्टेटस की जांच कर लेना। अगर आपका वेरीफाई हो गया है दस मार्च से पहले तो आपका पैसा गाइस आएगा। अगर दस मार्च के बाद वेरीफाई होता है तो आपके फॉर्म स्वीकार नहीं होंगे, ऐसा मैं आपको लेटेस्ट बता रहा हूँ। तो प्लीज़ आप इसको ध्यान में रख के ही करना काम, अदरवाइज आपका ही नुकसान होगा। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई क्वेश्चन से कमेंट कर देना, चैनल पे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। Bye bye, take care guys, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।